हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल मरीन वर्ल्ड में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको LIC G1 लक्षे पॉलिसी के बारे में डीटेल में जनकारी दूँगा दोस्तों वीडियो मागे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने आभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंट के साथ से से जरूर किजेगा तो चली दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो में हम आपको LIC G1 Legacy policy क्या है LIC G1 Legacy policy के features क्या क्या है इस policy के benefits क्या क्या है इस policy के लिए eligibility criteria क्या है इस policy की premium क्यों होती है और LIC G1 Legacy policy कैसे खरीदे इन सबी बातों को आज के इस video में मैं डीटेल में बताऊऊंगा इसलिए इस video को अंतक जरूर देखेगा तो चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो को हम बिनादेरी के हुए शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं दोस्तो एलाइसी का जीवन लक्षे पॉलिसी एक नन लिंक्ड पार्टिसिपेटिंग इंडिविजुल लाइफ इंसुरेंस प्लान है इस प्लान में आपको लाइफ कवर के साथ साथ सेविंग प्लान का भी आपको बेनिफिट प्राप्त होता है दोस्तो ये प्लान आपको पॉलिसी एवधी के पूरा होने के बाद एन्वल इंकम का बेनिफिट प्रोवाइट करती है इस annual income benefit के माध्यम से आप अपने और अपने परिवार की financial जरूतों को पूरा कर सकते हैं साथ ही policy maturity से पहले किसी भी समय policy धारक की death होने के मामले में insurance amount का benefit nominated व्यक्ति को दिया आते है दोस्तों बात करें LIC G1 Lux ये policy के features की यानि की वी सेस्ताओं की तो दोस्तों ये plan आपको live cover के साथ साथ saving plan का भी आपको combination प्रोवाइड करती है LIC G1 Lux ये policy में आप अपनी जरूत के अनुसार 13 साल से 25 साल के बीच की आप policy term का selection कर सकते हैं दोस्तों इसमें आपको premium payment अब दी चुनने का आपको option मिलते हैं आप annually, half yearly, quarterly या monthly mode में आप regular रूप से premium का payment कर सकते हैं दोस्तों ये plan आपको loan लेनी की सुविदा भी परतान करती है इस plan में आप कुछ riders को जोड़कर अपनी coverage को बढ़ा सकते हैं जैसे कि LIC Accidental Death and Disability Benefit Rider LIC Accidental Benefit Rider LIC New Term Assurance Rider और LIC New Critical Illness Benefit Rider ये कुछ riders हैं जिनने अपनी policy में जोड़कर अपनी coverage को बढ़ा सकते हैं दोस्तों ये plan आपको income tax Indian income tax law के अनुसार आपको tax में छूट प्रोवाइड करती है दोस्तों अब हम बात करते हैं LIC G1 Lux ये policy के benefits के दोस्तों इस plan में आपको death benefit अपराप्त होता है दोस्तों LIC G1 Lux policy में maturity के निर्धारी ततिती से पहले policy अवदी के दोरान insured व्यक्ति की death होने पर insured व्यक्ति के दोरान nominated व्यक्ति को death benefit दी जाती है दोस्तों ये death benefit some assured on death plus wasted simple reversionary bonus और final additional bonus के साथ दी जाती है दोस्तों इस policy में आपको maturity benefit भी प्राप्त होता है LIC G1 Lux policy में insured व्यक्ति की policy अवदी तक जीवित रहने पर maturity benefit प्रोवाइड की जाती है ये maturity benefit insured amount on maturity plus simple reversionary bonus, simple vested simple reversionary bonus और final additional bonus के साथ दी जाती है दोस्तों maturity पर insurance की amount, original insurance की amount के बरावर होती है दोस्तों अब हम बात करते हैं कि G1 Lux policy के लिए eligibility criteria क्या है दोस्तों इस plan की age at injury के बात करें तो minimum age at injury 18 साल है वही maximum age at injury 50 साल है इस plan की maturity age की बात करें तो ये maximum 65 years है इस plan की policy term की बात करें तो इस plan में आपको 13 साल से 25 साल की policy term चुनने के लिए मिलती है इस plan की basic sum SEO'd की बात करें तो minimum basic sum SEO'd एक लाख रुपए है और maximum की कोई limit नहीं है दोसो LIC G1 लक्ष ये policy के premium की बात करें तो इसमें आपको policy term 13 साल से 25 साल के बीच आपको चुने के लिए मिलते है इस plan में premium paying term की बात करें तो ये policy term minus 3 years होते है दोसो इस plan में premium paying mood की बात करें तो इस plan में आप yearly, half yearly, quarterly या monthly premium payment कर सकते हैं दोसो अब हम बात करते हैं कि LIC G1 लक्ष ये policy कैसे करीदें दोसो LIC के दोरा पेज किया जाने वाला ये plan आपको online और offline दोनों माध्यमों से swapping के लिए उप्लाफ होती है online माध्यम से आप LIC की official website पर जाकर इस plan को आसानी से खरीज सकते हैं offline माध्यम से इस plan को खरीदने के लिए आप insurance agent की मदद ले सकते हैं या फिर आप mediator के माध्यम से LIC G1 लक्ष ये policy को आप आसानी से खरीज सकते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बता है कि LIC G1 लक्ष ये policy क्या है और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डीटेल से बताया है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंट के साथ इसे सेर जरूर कीजेगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अने टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद झाल